जिन्पत की तीनो नदियों के जलस्तर में गिरावट जारी है, सभी नदियां खत्रे के निशान से नीचे आ गई हैं राप्ती नदी खत्रे के निशान से तिरपन सैंटीमीटर नीचे बह रही है जिसके संबंद में आबदा विशशग्य गौतम गुपता ने बताया कि नदियों के घटे जलस्तर से बार्ग प्रभावित गाउं में गंदगी से बचने के लिए नगर निगम द्वारा सफाई की विवस्ता की गई है तथा लगातार फॉगिंग भी किया जा रहा है इसके अलावा स्वास्त भभाग द्वारा जगा जगा पर मेटकल कैम्प लगाया जा रहे है डेंगू और मलेरिया सहीत संक्रामक रोगों के उपचार के लिए मेटकल कैम्प लगाया गया है उन्होंने बताया कि अभी तक जनपत में एक लाख 24,412 लोगों को बाल राहर सामगरी का वित्रण किया जा चुका है जिले में सिती समान है, इस संबन में गुरकपुर नियू से बात करते हुए आप दाविशे शगय गौतम गुपता ने कहा जिले को देख सरुआ है जिले कि अज़ शब कीव शल्य जार्बरोदक वीले के शा ऐसे ल्यगशे देख समाम का सभी तक एंट्पर भित्रण को। युँप प consigमा गीशी है तो अब आप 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 नदियां सभी बहुत तेजी से घट रही है और इससमें समी नदिया अपकरें डेंजर लेवल से नीचे आ गई है कुछ नदियां तो अपने वार्निंग लेवल से में नीचे आ चुकी है तो अब नियाजा जो नदि का जलस्तर है वो कटने से जो साफ सफाई की वेवस्ता है वो यो दस्तर पर कराई जा रही है और सभी डिपार्टमेंट्स को निर्देशित किया गया है कि वे साफ सफाई की वेवस्ता सुनिशित कराएं फॉगिंग इत्यादी भी लगातार DPRO अप्फिस के माध्यम से कराये जाने के लिए डियम सरदौरा अंडर्देशित किया गया है और जहां जहां पर भी अभी मेडिकल कैम्प्स भी आयो जित किये जा रहे हैं विविन ग्रामों में और साथ ही यह भी डियम सरदौरा अंडर्देशित किया गया है कि वहां पर जो मलेरिया और डेंगो आधी जो भी संक्रामग बीमारी से जो समस्या है उसके लिए गाउं में कैम्प करके लोगों को जागरू भी किया जाए और लोगों को अलड़ भी किया जाए तो इस तरह से भी सबस्वास भी भाग टीम द्वारा इसको काड़े किया जा रहा है तो जहां जहां पर भी जो भी दिक्कते हैं कंट्रोल लूं के मादियम से लागातार उसको अपडेट भी किया जा रहा है उनकी मॉनेटरिंग भी ग्राम परधान गण से वार्था करके की जा रही है तो अभी जो भी इस्तिती है वो दिरे दिरे अब सामानने हो जाएगी तरह अभी तक कितने किटों अभी तरह किया जाए जाए अभी तक हमारे वहां एक लाग चौबीस हजार चार सो बारा किट का अब तक पतब वित्रन किया जा चुका है और यह अभी तक जो आज तकी जो फिगर प्राप्त की है वो यही है